तो बालक डेली की तरह एक बार फिर आज 8:30 में हम लोग आज क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे साइंस का। और आज का हमारा लक्ष्य है बालक केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशंस का इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना। हम तुमको बता दें कि एक पार्ट इस चैप्टर का क्वेश्चन प्रैक्टिस हो गया है, ये बालक पार्ट टू है, ये जो है ये पार्ट टू है। लाइट का ऑलरेडी चार पार्ट बना हुआ है इस पर वीडियो, जिसमें लगभग सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बालक हम लोग किए हुए हैं। क्लास टेंथ साइंस करके एक अलग प्लेलिस्ट बना है जिसमें एग्जामिनेशन को टारगेट करके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का बालक हम लोग डिस्कशन करते हैं, है ना। तो बालक आज का जो गोल है ये तुम समझ ही गए। क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं देना, और हमेशा की तरह आज एक बार फिर हम प्रीमियर जब ये वीडियो हो रहा होगा उस समय हम लाइव चैट में प्रेजेंट रहेंगे और देखेंगे कितने बच्चे इसका सही आंसर कर रहे हैं, है ना। क्वेश्चन नंबर वन देते हैं बालक तुमको। क्वेश्चन नंबर वन है, what is the another name of quick lime. Quick lime को एक दूसरे किस नाम से हम लोग जानते हैं? जल्दी से इसका आंसर टिक करो, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, है ना। एनसीईआरटी का ये क्वेश्चन बालक ध्यान से सुनो, इसका राइट आंसर जो लोग ऑप्शन नंबर बी दे रहे थे या देने का सोच रहे थे वो बिल्कुल सही थे। हम लोग क्विक लाइम को कैल्शियम ऑक्साइड के नाम से जानते हैं और इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन बोर्ड में पूछा जाता है और वो ये है, जल्दी से बता दो, what is the chemical name of slaked lime. Slaked lime का केमिकल नेम क्या होगा? स्लेक्ड लाइम तुम पढ़े होगे बाबू, जल्दी से बता दो। जो लोग ऑप्शन नंबर सी टिक कर रहे हैं वो लोग बिल्कुल सही है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड मतलब स्लेक्ड लाइम, है ना, और क्विक लाइम को हम लोग कैल्शियम ऑक्साइड के नाम से जानते हैं। कोई दिक्कत? इस क्वेश्चन का आंसर क्या दोगे? इस क्वेश्चन का बाबू क्या आंसर दोगे, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ तुम लोग। What happens when silver chloride is put under sunlight. Silver chloride को अगर हम लोग सनलाइट में रख दें तो क्या होगा? ये डिकम्पोजिशन रिएक्शन वाले पार्ट में तुम एनसीईआरटी में बाबू पढ़े होगे, उस समय क्या होगा? ये चार ऑप्शन में से तुम्हें टिक करना है, जल्दी से बताओगे। पहला ऑप्शन है silver metal and chlorine gas are formed. Silver बनेगा और क्लोरीन गैस बनेगा यहाँ से, मतलब दोनों अलग-अलग हो जाएगा। सिल्वर मेटल बनेगा और हाइड्रोजन गैस यहाँ से बनेगा। ओनली सिल्वर मेटल बनेगा और एक है कि only hydrogen gas is formed. अगर तुम पढ़े हो उस रिएक्शन को तो बालक ये ऑप्शन नंबर ए तुम सही टिक कर रहे होगे। यानी कि जब भी हम लोग यहाँ पर, यहाँ पर बालक कौन सा डिकम्पोजिशन है? फोटोलाइटिक डिकम्पोजिशन है। सनलाइट के थ्रू ये डिकम्पोजिशन हो रहा है, मतलब कि सिल्वर क्लोराइड को अगर हम लोग धूप में रख दे थोड़े देर के लिए तो सिल्वर मेटल अलग हो जाता है, क्लोरीन गैस जो है ये अलग हो जाता है। ये डिकम्पोजिशन रिएक्शन वाले पार्ट में चैप्टर वन में तुमको ये मिल जाएगा, ये वहां जरूर पढ़ोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बालक देखोगे, ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, इस क्वेश्चन को देखो और जल्दी से सही आंसर देने का कोशिश करो। What happens when sodium sulphate solution Na2SO4 है बालक, है ना। सोडियम सल्फेट मतलब क्या है? Na2SO4। अगर इसको हम लोग कहाँ डाल दे बालक? मिक्स्ड विथ था solution of barium chloride, barium chloride के साथ मिक्स कर दे, है ना, बेरियम क्लोराइड के साथ अगर हम लोग सोडियम सल्फेट को अगर मिक्स कर दे तो क्या होगा? ये चार ऑप्शन में से क्या बताओगे? पहला बोल रहा है कि बेरियम सल्फेट इज फॉर्म्ड, अच्छा sodium sulphate is form, sodium sulphate तो था ही, अब थोड़ी बनेगा। सल्फर डाइऑक्साइड इज फॉर्म्ड, है ना, नो रिएक्शन टेक प्लेस। बताओ जल्दी से क्या इसका आंसर होगा, जल्दी से बाबू। जो लोग ऑप्शन नंबर ए टिक कर रहे हैं वो लोग बिल्कुल सही है बालक, क्योंकि यहाँ पर डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगा, क्योंकि sodium is more reactive than barium, तो सोडियम बालक क्लोराइड को मतलब क्लोरीन को बेरियम से अलग कर देगा, तो सोडियम को क्लोराइड यहाँ से बन जाएगा और बेरियम जो है फिर ये सल्फेट के साथ जाकर के मिल जाएगा और बन जाएगा बालक बेरियम सल्फेट। तो बेरियम सल्फेट इज फॉर्म्ड। एक और चीज यहाँ से बनेगा बाबू सोडियम क्लोराइड, लेकिन वो ऑप्शन में नहीं है, इसलिए हम लोग बेरियम सल्फेट को टिक करके निकल जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करो, नेक्स्ट क्वेश्चन बाबू, नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से ट्राई करो, इसका क्या आंसर होगा? What happens when zinc metal is dipped in a solution of copper sulphate? फिर से वही बात, कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन में अगर जिंक को डाला जाए तो ये चार ऑप्शन में से क्या होगा? Zinc sulphate is form, zinc oxide is form, zinc sulphide is form, no reaction take place. जो लोग ऑप्शन नंबर ए टिक कर रहे हैं वो लोग बिल्कुल सही है, because zinc is more reactive, reactive than copper. ये कॉपर और सल्फेट को अलग-अलग कर देगा, कॉपर को डिस्प्लेस कर देगा और यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगा। यहाँ पर बाबू डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगा और यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगा, सल्फेट अलग हो जाएगा और जाकर के जिंक से जुड़ जाएगा, तो जिंक सल्फेट यहाँ पर बन जाएगा और कॉपर बालक यहाँ से बाहर हो जाएगा। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। नेक्स्ट, इसका क्या आंसर दोगे तुम? इसका आंसर बाबू तुम क्या दोगे जल्दी से देखो। Which one of the following process involves chemical reaction? इसमें से किसमें केमिकल रिएक्शन हो रहा है, है ना। Storing of oxygen gas under pressure in a gas cylinder, मतलब ऑक्सीजन को अगर किसी सिलेंडर में हाई प्रेशर और लो टेम्परेचर के बीच में अगर हम लोग उसे स्टोर कर ले तो क्या वहाँ पर केमिकल रिएक्शन हो रहा है। लिक्विफिकेशन ऑफ एयर, एयर को लिक्विफाइड कर दिया जाए, एयर को लिक्विफाइड कैसे करते हैं, टेम्परेचर लो कर देते हैं और प्रेशर हाई कर देते हैं, तो क्या यहाँ केमिकल रिएक्शन हो रहा है। Keeping petrol in a china dish, मतलब एक कंटेनर में अगर हम लोग पेट्रोल को रख ले तो क्या वहाँ पर केमिकल रिएक्शन होगा। चाइना डिश जनरली ग्लास से बना होता है। तो बालक देखो, पेट्रोल को अगर तुम ओपन में रखोगे, यहाँ ओपन बोला गया है, तो पेट्रोल जो है वो उसका वेपराइजिंग पॉइंट बहुत कम होता है, कम ही टेम्परेचर में वो उड़ जाता है, है ना। इसीलिए तो बोला जाता है कि बाइक वगैरह जब हम लोग पेट्रोल पंप पर, अ, तेल वगैरह डलवाते हैं, पेट्रोल वगैरह, तो उस समय जो उसका ढक्कन है, पेट्रोल जहां हम लोग बाइक में डालते हैं, उसको ज़्यादा देर खुले नहीं छोड़ना चाहिए, नहीं तो उसमें से कुछ जो है इवोपरेट हो जाएगा। तो यहाँ से इवोपरेट तो हो जाएगा। देखो अगर पेट्रोल को हम लोग चाइना डिश में रखे ओपन में, तो पेट्रोल जो है थोड़ी देर के बाद वो वैनिश हो जाएगा, थोड़ी देर के बाद वो गायब हो जाएगा, इवोपरेट हो जाएगा। बट यहाँ पर रिएक्शन हुआ क्या? रिएक्शन का मतलब वहां पर कुछ नया चीज बनेगा। नया चीज बना क्या? ये तीनों में से किसी में नहीं बना, यानी कि जो लोग option number C D tick कर रहे हैं वो लोग बालक यहाँ पर सही थे। यानी कि कॉपर वायर को अगर हम लोग हीट करें in the presence of high temperature, copper wire को अगर हम लोग हीट करेंगे तो यहाँ पर बालक केमिकल रिएक्शन हो रहा होगा। बात क्लियर है ना? कॉपर वायर को अगर हम लोग हीट करेंगे तो बालक वहाँ पर कॉपर ऑक्साइड बन जाएगा ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके, तो वहाँ पर, अ, केमिकल रिएक्शन होगा, यहाँ पर नया सबस्टांस बनेगा। तो ये ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बालक सेवन नंबर, इसका क्या आंसर दोगे? सेवन नंबर क्वेश्चन में बोला गया है what happens when dilute hydrochloric acid is added to iron fillings. Acid को अगर आयरन फिलिंग के साथ, मतलब आयरन फिलिंग समझ रहे हो ना, आयरन का पाउडर जो है उसमें अगर एसिड को डालोगे तो इसमें से क्या होगा, hydrogen gas and iron two chloride are produce, chlorine gas and ferric hydroxide are produce, heat is ferric hydroxide यहाँ बोला है, हीट इज अब्जॉर्ब्ड है ना, test tube become cold, test tube जो है वो कोल्ड बन जाएगा, iron salt and water are produce. जो लोग ऑप्शन नंबर ए टिक कर रहे हैं वो लोग सही है, है ना। यहाँ पर बाबू एच टू गैस इवॉल्व होगा, निकलेगा। क्यों निकलेगा? क्योंकि मेटल, मेटल प्लस एसिड जो है ना बालक वो हाइड्रोजन गैस को प्रोड्यूस करता है और यहाँ पर आयरन टू क्लोराइड भी बनेगा, है ना। देखो यहाँ पर एफ ई है और एच सी एल, ये दोनों रिएक्ट कर रहा है, तो बालक ये जो है, ये जो है बालक किसके साथ मिल जाएगा और यहाँ से एच टू गैस प्रोड्यूस होगा, हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर आयरन टू क्लोराइड बनेगा, यानी कि F E C L two बनेगा और प्लस एच टू बनेगा। तो ये रिएक्शन कंप्लीटली होगा, ये रिएक्शन समझ गए। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर था। इस क्वेश्चन का आंसर क्या बोलोगे बताओ जल्दी से, इस क्वेश्चन का आंसर तुम क्या बोलना चाहोगे? इस क्वेश्चन का आंसर, क्वेश्चन है the chemical formula of lead sulphate. Lead sulphate का केमिकल फार्मूला क्या होगा? जो लोग ऑप्शन नंबर सी टिक कर रहे हैं वही लोग केवल सही हैं, है ना, क्योंकि देखो लीड का भी वैलेंसी बाबू टू होता है और एसओ फोर का भी वैलेंसी टू होता है। इसको क्रॉस करोगे तो पी बी टू और एसओ फोर, तो टू लिखे ना लिखे, इसलिए P B S O four इसका आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत? नेक्स्ट क्वेश्चन बता दो जल्दी से। Both C O two and H two gases are, ये बोर्ड का ही क्वेश्चन है बाबू, ये बोर्ड का ही क्वेश्चन है, कैसे इसको बताओगे, बड़ा ही इजी क्वेश्चन है। सी ओ टू और एच टू गैस दोनों क्या है, हेवियर देन एयर है, एसिडिक इन नेचर है, कलरलेस है, सोल्यूबल इन वाटर है। जो लोग ऑप्शन नंबर सी टिक कर रहे हैं वो लोग बिल्कुल सही है। ये दोनों बालक कलरलेस होता है, इसका कोई कलर नहीं होता है। Next question, why are articles made of iron painted to prevent rust, है ना। आर्टिकल जो है आयरन से बना हुआ उसको पेंट क्यों किया जाता है, वो कैसे रस्टिंग से बचा देता है? तो ये चार ऑप्शन में से क्या टिक करोगे? Paint makes article made of iron beautiful, है ना, पेंट कर देने से आयरन का जो आर्टिकल है वो ब्यूटीफुल हो जाता है, इसीलिए वो रस्टिंग से बच जाता है। बकवास बात है, ये ऑप्शन हो ही नहीं सकता है, है ना। जल्दी से देखो, paint prevents iron articles to come in contact with moisture present in air, है ना। ये क्या करता है कि पेंट जो है वो प्रिवेंट कर देता है, रोक देता है आयरन आर्टिकल को कि वो कांटेक्ट में ना आए, जो एयर में प्रेजेंट मॉइस्चर है उसके कांटेक्ट में वो ना आए। दूसरा बात, paint prevents iron article from getting sticky, है ना।
ये भी नहीं होगा, देखो ये भी नहीं होगा बालक, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। जो लोग ऑप्शन नंबर बी टिक कर रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बालक, quick lime is used for white washing because. Quick lime का यूज हम लोग बालक व्हाइट वॉशिंग के लिए करते हैं। ये तुम yellow box of the NCERT में पढ़े होगे और हम बार-बार बताते हैं कि ये येलो बॉक्स जो है एनसीईआरटी का बाबू बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको हमेशा ध्यान से पढ़ना। क्वेश्चन है कि quick lime is use in white washing because, क्यों? क्योंकि वो सस्ता है। It forms slaked lime with water which has a nice colour. It forms slaked lime with water which reacts with atmospheric carbon dioxide to form limestone. जो लोग ऑप्शन नंबर सी टिक कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है, है ना। ये बात ध्यान रखो, है ना, ये बात बिल्कुल बालक ध्यान रखो। क्विक लाइम जो है वो बनाता है स्लेक्ट लाइम। क्विक लाइम को जब पानी में डालोगे तो क्या बनाएगा? स्लेक्ट लाइम बनाएगा। तो स्लेक्ट लाइम जब बनेगा बालक, और वो, वो जो स्लेक्ट लाइम है उसको जब हम लोग दीवार पर चढ़ा देंगे यानी कि पेंट कर देंगे, तो उस समय क्या होगा कि वो एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट सी ओ टू के साथ रिएक्ट कर करके वो क्या बना लेगा? लाइम स्टोन बना लेगा। और लाइम स्टोन जो है वो शाइनी अपीयरेंस देता है, है ना। नेक्स्ट बालक, example of a double displacement reaction will be, है ना। डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कब होगा? जब एक मेटल सॉल्ट से रिएक्ट करेगा, मेटल एसिड के साथ रिएक्ट करेगा, मेटल मेटल के साथ रिएक्ट करेगा, या सॉल्ट सॉल्ट के साथ रिएक्ट करेगा। जो लोग इसका ऑप्शन नंबर बी टिक कर रहे हैं ना, वो लोग बिल्कुल सही नहीं है, है ना। ऑप्शन नंबर डी टिक करने वाले बिल्कुल सही है, है ना। और जो लोग ऑप्शन नंबर डी टिक किए या टिक करने का सोच रहे थे, वो लोग इस बार जो बोर्ड एग्जाम होने वाला है उसके लिए कहीं ना कहीं प्रॉपर पढ़ाई कर रहे हैं, कॉन्सेप्चुअली पढ़ाई कर रहे हैं। आजकल ऐसा ही क्वेश्चंस बालक आ रहा है ज़्यादातर। Ferrous sulphate solution is green while ferric oxide formed by its decomposition is, क्या होगा? तो बालक ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है। फेरिक ऑक्साइड मतलब किसका बात किया जा रहा है, किसका बात किया जा रहा है? आयरन और ऑक्सीजन का कंपाउंड का बात किया जा रहा है। और बालक वो रस्ट होता है, और रस्ट का कलर कैसा होता है? यानी कि जो लोग ऑप्शन नंबर सी टिक कर रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 14, इसका आंसर क्या होगा जल्दी से बता दो हमको। इसका आंसर बाबू क्या होगा? क्वेश्चन है कि when SO2 gas is passed through saturated solution of H2S, hydrogen sulphide से जब SO2 यानी सल्फर डाइऑक्साइड को पास किया जाएगा तो क्या बनेगा इसमें से, ये चारों में से क्या बनेगा, है ना। तो देखो बाबू ये तो हो ही नहीं सकता है, ये डी नंबर ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता है। SO2 को H2S से थोड़ी पास कराने बोला है, H2S से पास कराने बोला है, तो ये ऑप्शन तो ऐसे ही कैंसिल हो गया। इसको चेक किया जाए, SO2 और H2S, H2O और S बना रहा है, है ना, H2O और S बना रहा है, ये ऑप्शन में भी हो जाए, ये ऑप्शन हो जाए बालक, ये ऑप्शन हो सकता है, है ना।
और ये बैलेंस भी बैलेंस भी चेक करते चलना है है ना। तुमको बालक बैलेंस भी यहाँ पर चेक करते चलना है कि बैलेंस है कि नहीं है। एस टू और एस टू एस जो है ये बनाया, एस टू और थ्री एस बना लिया, है ना। तो इसमें से कौन सा सही रिएक्शन है ये तुमको देखना है। तो बैलेंस भी चेक करते रहोगे। देखो ये बैलेंस नहीं है, है ना, कि बैलेंस है ये, ये बाबू बैलेंस नहीं है। वो ऑक्सीजन यहाँ पर दो, यहाँ पर एक, ये ऑप्शन नंबर ए तुम्हारा राइट आंसर, ये बैलेंस है। देखो ऑक्सीजन दो, यहाँ ऑक्सीजन दो, है ना, हाइड्रोजन चार, हाइड्रोजन चार, है ना, सल्फर यहाँ पर बाबू देखो सल्फर एक और दो तीन, यहाँ पर भी तीन, है ना। तो ये इसका राइट आंसर है। जो लोग ऑप्शन नंबर ए टिक कर रहे थे वो यहाँ पर सही थे, है ना। ये जो क्वेश्चन है बालक ध्यान से पढ़ो और इसका आंसर हमको बताओ जल्दी से। इसका भी जो आंसर बता दिया वो बोर्ड्स पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा तैयारी कर रहा है कहीं ना कहीं। Select the oxidising agent of the following reaction. इस रिएक्शन में ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन है? तो हम तुमको बताते चले बालक, जो ऑक्सीडेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है वही ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। और ऑक्सीडेशन का मतलब होता है एडिशन ऑफ ऑक्सीजन या रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन। अगर कहीं पर हाइड्रोजन रिमूव भी हो ना तो वो भी बालक रिडक्शन ही होता है। तो जो रिडक्शन करवाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है वही, सॉरी, रिमूवल ऑफ जो हाइड्रोजन है, देखो ध्यान से, रिमूवल ऑफ जो हाइड्रोजन है वो ऑक्सीडेशन है। तो जो बालक ऑक्सीडेशन करवाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है वही ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। और यहाँ पर देखा जाए कि ऑक्सीडेशन कौन करवा रहा है, यहाँ देखोगे कि ये जो आई टू है ये इसमें से हाइड्रोजन को रिमूव कर दे रहा है और हाइड्रोजन का रिमूवल बालक ऑक्सीडेशन होता है। तो यहाँ पर जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हुआ कौन करवा रहा है, इस कंपाउंड में से हाइड्रोजन को रिमूव कौन करवा रहा है? देखो इस कंपाउंड में से आई जो हाइड्रोजन को रिमूव करके अपने साथ ले लिया है ना। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का बात किया जाए तो यहाँ पर राइट आंसर ए है। जो लोग ऑप्शन नंबर ए टिक कर रहे हैं उनका आंसर बाबू बिल्कुल सही था। कोई दिक्कत बालक? क्लियर है बात, है ना। तो आज भी चेक करोगे तुम कितना क्वेश्चन सही किए, कितना क्वेश्चन गलत किए, अपने से सेल्फ एनालिसिस करते जाओ। पहले तो चैप्टर पढ़ करके आओ, कल इसका एसर्शन रीजन होगा, चैप्टर को अच्छे से पढ़ो, बारीकी से पढ़ो और कोशिश करो कि जितना भी क्वेश्चन कर रहे हो वो सारा तुम सही करो, है ना। धीरे धीरे एक्यूरेसी तुम्हारा बढ़ते जाएगा, धीरे धीरे क्वेश्चन को सही करने का जो तुम्हारा जो एक्सपीरियंस है वो बढ़ते जाएगा और कहीं ना कहीं तुम्हारा कॉन्सेप्ट भी रिवाइज होते होते क्लियर होते जाएगा। जहाँ गलती कर रहे हो उसको नोट डाउन करो, उस पर और डीप रिसर्च करो और टीचर से डिस्कस करो कि ये कहाँ गलती हो रहा है, है ना। और धीरे धीरे तुम्हारा इंप्रूवमेंट होते जाएगा और कहीं ना कहीं हम लोग बेटर परफॉर्म कर पाएंगे एग्जामिनेशन में। तो फिर मिलते हैं हम लोग बालक कल एट थर्टी में। बाय।